आप सबको स्वागत है। आज हम कर रहे हैं रिकॉर्डिंग 18 जनवरी के श्री वरदान की। परमपिता परमात्मा हमें सिखा रहे हैं आज बहुत ही महत्वपूर्ण चीज कि हम कैसे साइलेंस की शक्ति, मतलब कि इनर साइलेंस, मन में बिल्कुल शांति हो। इसका मतलब ये नहीं कि आप काम के बारे में सोचना छोड़ दो, इसका मतलब ये नहीं है कि आप आज क्या करना है, कैसे खाना है, क्या पीना है, कहाँ जाना है, कहाँ घूमना है, कैसे पहुंचना है ऑफिस, ये सारी चीजों के बारे में सोचना छोड़ दो। नहीं, इसके बात बात नहीं हो रही है। बात यह हो रही है कि उसके बीच में, उसके दरमियान में जो आप बातें सोचते हो किसी के बारे में, जैसे हमने कल बात करी थी, उसने क्या कहा, उसके बाजू वाले के घर में क्या चल रहा है, किसने मुझे क्या बोला, मेरे बॉस ने मुझे क्या बोला, मेरे सबॉर्डिनेट्स मेरे के साथ में कैसे काम करते हैं, कोई कैसे बिहेव करता है, किसी कैसी नेचर है, कैसे संस्कार है, उसके बारे में दिन भर सोचना, तो आपके मन में ज़्यादातर औरों के बारे में नेगेटिव थॉट्स चलेंगे, जिस कारण से आपके मन का साइलेंस खत्म हो जाता है। तो इसलिए परमात्मा कहते हैं, देखें, साइलेंस की शक्ति द्वारा नई सृष्टि की स्थापना के निमित्त बनने वाले मास्टर शान्ति देवा भव। आप भी परमात्मा के साथ मिलकर के पूरी दुनिया को शांति दे सकते हैं। तो परमात्मा कहते हैं, साइलेंस की शक्ति जमा करने के लिए इस शरीर से परे अशरीरी हो जाओ। दिन भर हम शरीर, शरीर में क्या लगाना है, क्या खाना है, क्या पीना है, इसके लिए क्या करनी है उन्नति, कितना कमाना है, कैसे अपने आप को कंफर्टेबल करना है शरीर के द्वारा, हम इसके बारे में सोचते हैं, लेकिन हमने कभी मन को कंफर्ट देने का नहीं सोचा है। तो मन को कंफर्ट कब मिलेगा? जब हम right thoughts, wasteless thoughts, pure thoughts, divine thoughts करेंगे अपने बारे में और औरों के बारे में, और उन थॉट्स के द्वारा हम परमात्मा से जो कनेक्ट होंगे। ये आप कर्म करते भी कर सकते हो बाय द वे, तो उसको कहते हैं कर्म योगी। तो परमात्मा कहते हैं <clears throat> ये साइलेंस की शक्ति बहुत महान शक्ति है, इससे नई सृष्टि की स्थापना होती है, नई दुनिया की स्थापना होती है। आप सोचो जरा। फिर परमात्मा कहते हैं तो जो आवाज से परे साइलेंस रूप में स्थित होंगे, जो प्रैक्टिस करेंगे वो फॉर्म ऑफ meditation जिसको rajyoga कहते हैं हम brahmakumaris में, जिसमें आप घड़ी घड़ी साइलेंस में चले जाते हो, मतलब कि आप इस दुनिया के बारे में छोड़ करके आप जहां से आए हैं हम, जिसको ब्रह्मलोक कहें, परमधाम कहें, जिसको आलम अरवाह कहें, जिसे मुस्लिम भाई बहन कहते हैं, और साथ में आप निर्वाण धाम कहें जिसको बुद्धिस्ट भाई बहन कहते हैं, आप उस दुनिया के बारे में सोचिए और वहां पर पहुंचे आप थ्रू थॉट्स। वो ट्रैवलिंग अगर आप करें तो आप साइलेंस में पहुंचेंगे। फिर परमात्मा कहते हैं उससे आप नई दुनिया की स्थापना कर सकते हैं, बिकॉज नई दुनिया मतलब कलयुग का अंत और सतयुग की आदि। तो सतयुग में साइलेंस वाली आत्माएं थी, देव आत्माएं, उनके अंदर चिंता, टेंशन और क्या होगा कल, कैसे होगा, ये सारी चीजें उनके मन में नहीं चलती थी, उनका मन शांत था। तो वो प्रैक्टिस अभी करनी है, बिकॉज हम वो संस्कार लेके जाएंगे सतयुग में, आदत, बिकॉज हम आत्मा है ना, आत्मा के पास में मन, बुद्धि, संस्कार है, वही तो लेके जाएंगे। बाकी शरीर और शरीर से रिलेटेड जो भी चीजें आपको दिख रही हैं आपको, वो यहीं की यहीं छूट जाएंगी आपकी। फिर परमात्मा कहते हैं तो जो आवाज से परे साइलेंस रूप में स्थित होंगे वही स्थापना का कार्य कर सकेंगे। इसलिए शांति देवा अर्थात शांति स्वरूप बन, अशांत आत्मा को शांति की किरणें दो। अब आत्मा एक एनर्जी वाइट स्पार्क है जिससे कि थॉट्स की रेज या किरणें निकलती हैं जो कि कहीं भी जा सकती हैं। जैसे कि हमने कल वरदान में हमने डिस्कस किया था कि कैसे आपके थॉट्स, कभी आप किसी के बारे में सोच रहे हो साउथ इंडिया में या आप किसी के बारे में सोच रहे हो अमेरिका में, आपकी किरणें वहां पे जाके अटक जाती हैं। आप किसी के बारे में बहुत देर सोचोगे तो वो आपकी किरणें वहां जाके अटक जाएंगी। मतलब आपकी एनर्जी ड्रेन हो रही है, आपकी कंसंट्रेटेड फॉर्म नहीं है, आपका डाइल्यूट फॉर्म हो रहा है, जिससे कि आपको अशांति फील होगी, आपको पावरलेसनेस फील होगी, आपको थकावट फील होती है। तो हमें क्या करना है, कट करना है। जैसे परमात्मा ने कल हमें सिखाया कि उनके बारे में छोड़, सोचना छोड़ो, अपने बारे में सोचो और परमात्मा के बारे में सोचो कि उन्होंने मुझे क्या पार्ट दिया है, क्या रोल दिया है निभाने के लिए। हम औरों के रोल्स को देखना शुरू कर देते हैं और फिर जजमेंट देना शुरू करते हैं, तो वो छोड़ देना, उससे भी हमारे अंदर अशांति आती है। परमात्मा कहते हैं विशेष शांति की शक्ति को बढ़ाओ, यही सबसे बड़े से बड़ा महादान है, यही सबसे प्रिय और शक्तिशाली वस्तु है। क्या? शांति, जो कि किसी मार्केट में, किसी दुनिया के किसी भी कोने में नहीं मिलती है। कहां मिलती है? इस दुनिया से परे तीनों लोकों में से सबसे ऊपर वाले लोक में मिलती है। हम अभी थर्ड वर्ल्ड में हैं, हमें second world angelic world, angelic world से भी ऊपर सूक्ष्म वतन से भी ऊपर हमारा है परम धाम, शांति धाम। वहां पहुंचने से मिलती है। वहां पहुंचना क्या है? सोचना उसके बारे में, उस जगह के बारे में सोचना है। जैसे आप किसी जगह के बारे में सोचते हो पृथ्वी पर, आप किसी व्यक्ति के बारे में सोचते हो पृथ्वी पर, वैसे उस दुनिया के बारे में बस सोचना है और वहां पे बैठे हुए परमात्मा बिंदु प्रकाश इस रूप में उनके बारे में सोचना है, उनसे दिल लगानी है। नहीं तो दुनियावी चीजों में और दुनियावी लोगों में अगर दिल लगी रहेगी तो आपका मूड ऊपर नीचे ऊपर नीचे होना ही है हंड्रेड परसेंट। तो ये कैसे करते हैं, इसके लिए आप या तो ऑनलाइन मेरे साथ में जुड़ सकते हैं सेवन डेज कोर्स करने के लिए, आप मेरे को कमेंट में बताएं, नहीं तो फिर आप जाकर के ब्रह्मा कुमारी सेंटर पे कनेक्ट हो सकते हैं। इसके साथ omshanti.